निविल आट पास आने का गट बहुत सारे बंदेगा मेरे को कोमेंट आने लगा किया हमारा गेम इस्टार्ट नहीं हो रहा चाया CS RANK हो, BR RANK हो या फिर TRE NEG तक स्टार्ट नहीं हो रहा स्टार्ट नहीं क्या मतलब है जैसे हम गेंग को स्टार्ट करते तो चैनल पर्सट पर गेंचे करके दिखा रहो देखो यहां पर गया और इधर से लोडिंग सब्सक्राइब दिखा उससे आगे बढ़ेग करना पड़ा झाल पड़ घृइब जो और भी गेम लोग होजाते हैं फिर हमारा गीम स्टार्ट नहीं होता अभी वीडियो बहुत पहले बना के रखा था वह फूर जी डिवाइस के लिए ता मतलब जो बुई बंदें पास फूर जी डिवाइस था उनका एक साल पहले कुछ वीडियो बनाया था लगपक्त एक स स्टार्ट नहीं हो रहा है तो इसका कैसे सॉल्फ करेंगे वह भी मैं आपको इस वीडियों बताने वाला हूँ जहां तक मैंने देखा जिनके पास जियो सीम था और 5G डिवाइस था उनमें ज्यादा ये प्रॉब्लम साइट से नहीं आ रहा है लेकिन अगर आ रहा होगा तो मेरे को कॉमेंट करके जरू से बता देना दो चीजे आर अगर अपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं करें तो लाइक कर जाना चैनल पर न्यूँ हो तो सब्सक्राइब कर लेना इसका solution क्या है देखो जिनके पास है वाराम से connect करके खेल लो जब तक ये उपर से solve नहीं हो जाता यानि कि free fire update अब जब तक नहीं लाते तब तक ये solve नहीं होगा तो जिनके पास दो फोन है वो अराम से खेल जाकते हो बट जिनके पास नहीं है वो आगे देखो मैं उनके लिए भी solution बताने वाला हो सबका solution हो जागा don't worry मैं सब एक एक करके बता रहो अब देखो दो device के लिए तो clear हो गया जिनके पास वो खेल लेना अब देखो क्या करना है अगर आपके 5G device है ना तो 4G कर लो पहली बात 4G कर लो अब यहीं पर सुनके मत चले जाना किया है तो दूसरी तरह बता रहा है पड़ेगा तो यानि कि दूसरा अभी अवलेबल नहीं एपीएं तो अभी आप 5G device में 5G को स्वीच करके आप गेम को नहीं खेल सकते जब तक फ्री फायर वाले कुछ अपडेट नहीं लाते एक ही गाम कर सकते थे अगर नया एपीएं मिल जाए तो उसको अपडेट करके 5 5G पे भी आप गेम को खेल सकते थे बाट जीओ वाले साफ मना कर रहें कि आप में अभी 5G के लिए कोई भी नया एपीएं आव लेबल नहीं हुआ है जैसी होता है तो हम आपको प्रोवाइट करा देंगे और वह जैसे मेरे को देते में वीडियो बना के दे दूँगा आप को फिल कभी प्रोब्लम नहीं होगा ऐसा कुछ ठीक है 5G डिवाइस के लिए लेकिन देखो अभी आपको 4G करना ही पड़ेगा क्यों 5G में नहीं चलेगा ठीक है अगर फ्री फायर वाले अपडेट कर देते तो बात अलग है चलने लग जाएगा आप एक ही चीज कर सकते हो फाइब जी को 4G में स्वीच कर सकते हैं सबसे पहले अपने फोन का में सेटिंग ओपन कर लो यहां पर आपको एक ऑप्सन मिलेगा मोबाइल नेटवर्क इस पर आपको क्लिक कर देना है नहीं मिल रहा तो सर्च करके देख लिए जहां पर मोबाइल नेटवर्क रहेगा इस मैं मैं सेटिंग करना है अगर ना मिले तो एकसेश पॉइंट नेम करके मिलेगा देखो कुछ-कुछ-कुछ-डिवाइज में रहता है पर नाम है और एकसेश पॉइंट नेम उस पर आपको क्लिक करने के लिए त्री डोट पर क्लिक करेंगे और यहां पर रप्सेश प्लिक करने के लिए तो मिल जाएगा आपको मैं मैं मैंनुल दिखा रहो मैं कनेक्शन तो मिल जागा पहीं पर शेरिंग में जाएंगे तो यहां पर फ्राइवेट दिनेस्ट को अप्सन मिल गा इस फे प्लिक कर देना है पहले से उटो पर इस पेसिफाइड ने सपर घ्लिक करना जैसे करते तो यहां पर यह चाहिआ है क्लिक कर देन को नहीं चाहिब करनेDAY कर देख लिए चयाइस को YouTube क्लिक करना है investing यिक दीनों बात डोट्रसथाइद करेगा अब करेगा इसकी我ई गैरेंटीρά करें जैसे कुछ MB का अपडेट आएगा यह fix हो जाएगा Free Fire की ओर से और जैसे यह हो जाता है तो आपको एक बार फिर से जो भी मैंने सेटिंग आपको करवा है रोले बैक कर लेना यानि कि जो मैंने आपको करवाया फिर से वही Default SETTING आपका लेना